स्वागत है आपका Pk Bio Concept में। मैं हूं प्रमोद कुमार। आज का टॉपिक है plant tissue culture, या इसे माइक्रो प्रोपेगेशन भी कहते हैं। plant tissue culture को हिंदी में कहेंगे पादप ऊतक संवर्धन और माइक्रो प्रोपेगेशन को कहेंगे सूक्ष्म प्रवर्धन। plant tissue culture है क्या, ये जानने से पहले कुछ बेसिक्स के बारे में जानते हैं इसके। पहले तो जानिए टिश्यू क्या है। सेल्स का ऐसा ग्रुप जिसकी सभी सेल्स कार्य, संरचना और उत्पत्ति यानी फंक्शन, स्ट्रक्चर और ओरिजिन में समान हो, तो ऐसा ग्रुप ही कहलाता है सेल्स का टिश्यू। लेकिन ध्यान रखना है कि एक टिश्यू की जो सेल्स होती हैं वो एक बार कार्य और संरचना, फंक्शन और स्ट्रक्चर में भिन्न हो सकती हैं, डिफरेंट हो सकती हैं, पर एक टिश्यू की सभी सेल्स ओरिजिन में हमेशा समान होती हैं। यानी अगर कभी कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस तरह से आता है कि टिश्यू की सेल्स सिमिलर होती हैं, पहला ऑप्शन आ जाए ओरिजिन में, दूसरा आ जाए स्ट्रक्चर में और तीसरा ऑप्शन हो फंक्शन में और चौथा ऑप्शन हो नन, तो आपको यहाँ पर ओरिजिन को सिलेक्ट करना है। लेकिन अगर fourth option all of above हो तो आपको ऑल ऑफ एबव सिलेक्ट करना है। तो टिश्यू क्लियर। दूसरा वर्ड है यहाँ पर कल्चर। कल्चर का अर्थ होता है, हिंदी में तो इसे कहते हैं संवर्धन, और वैसे इसका अर्थ है वृद्धि कराना, ग्रो कराना। जैसे पिसी कल्चर, पिसी कल्चर में हम लोग क्या करते हैं, फिशेस को ग्रो कराते हैं। सेरीकल्चर, सेरीकल्चर में जो सिल्क वॉर्म होता है उसको ग्रो कराते हैं। एपीकल्चर, हनी बीज को ग्रो कराते हैं। तो tissue culture में टिश्यूज को ग्रो कराएंगे। अगर पिसी कल्चर कर रहे हैं तो पिसी कल्चर के लिए कोई ना कोई मीडियम तो होगा। पानी, पानी में प्रॉपर उनका फूड का ध्यान रखा जाएगा, कोई इसमें अदर टाइप का कोई इसमें प्रीडेटर फिश ना हो या कछुए सांप ये थोड़ा ना उसमें रह रहे होंगे। उसी तरह से जब सेरीकल्चर होगा तो सेरीकल्चर करने के लिए हमें शहतूत के प्लांट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो कल्चर किसी भी जीव का कल्चर जिस मीडियम पर कराया जाता है वो मीडियम कहलाता है कल्चर मीडियम। यानी tissue culture के लिए भी हमें ज़रूरत होगी एक कल्चर मीडियम की। tissue culture के लिए जो कल्चर मीडियम होता है, इस कल्चर मीडियम में किसी टिश्यूज़ की ग्रोथ के लिए यानी सेल्स के डिवीज़न के लिए, सेल के न्यूट्रिशन के लिए प्रॉपर साल्ट्स, ऑर्गेनिक और inorganic nutrients, vitamins, hormones, P H regulation, thermo regulation, सब ये कंट्रोल्ड कंडीशंस होती हैं।
और जो कल्चर मीडियम होता है tissue culture के लिए, अगर ये लिक्विड है और इसे हमें सॉलिडिफाई करना है तो कल्चर मीडियम को सॉलिडिफाई करने के लिए इसमें जेलिडियम नामक जो एल्गी होती है उससे प्राप्त होने वाला अगार मिक्स किया जाता है। अगार भी बोलते हैं या इसे अगार अगार भी कह दिया जाता है। तो कल्चर मीडियम क्लियर, जिसमें ग्रो कराया जाए वो मीडियम ही कहलाता है कल्चर मीडियम। प्लांट टिश्यू का कल्चर एनिमल टिश्यू के कल्चर से ज़्यादा सरल होता है। दरअसल प्लांट सेल्स जो फुली मैच्योर प्लांट सेल्स होती हैं इनमें टोटीपोटेंसी पाई जाती है, या हम कहते हैं इनमें भी टोटीपोटेंसी पाई जाती है। एक्चुअली जो फुली मैच्योर प्लांट सेल्स होती हैं इनमें डी डिफ्रेंसिएशन की क्षमता पाई जाती है। डी डिफ्रेंसिएशन अविभेदन, जरा क्लियर करता हूँ। देखिए जो मेरिस्टेम होता है प्लांट का, ये मेरिस्टेम की जो सेल्स होती हैं ये अविभेदित यानी अनडिफ्रेंशिएटेड और डिविजिबल होती हैं। मेरिस्टेम को हिंदी में कहते हैं विभाज्य ऊतक, यानी ऐसा ऊतक जिसकी कोशिकाओं में विभाजन की क्षमता हो वो कहलाएगा मेरिस्टेम। फिर मेरिस्टेम की सेल्स में होता है डिफरेंशिएशन, विभेदन, और विभेदन से बनती है एक स्पेशल, कोई भी स्पेशल मैच्योर सेल्स। ये मैच्योर सेल्स किसी स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करती हैं, यानी एक विशेष कोशिकाएं बन गई। इसके बाद ये विशेष कोशिकाएं जो होती हैं इनमें डी डिफरेंशिएशन की क्षमता होती है और डी डिफरेंशिएशन से ये फिर से मेरिस्टेमेटिक हो जाती है। तो किसी मैच्योर टिश्यूज का फिर से मेरिस्टेमेटिक हो जाना ही कहलाता है डी डिफरेंशिएशन। डी डिफरेंशिएशन से जो मेरिस्टेम बना है इसमें जब डिफरेंशिएशन होता है और फिर से कोई मैच्योर सेल बनती है तब ये प्रोसेस कहलाता है रीडिफरेंशिएशन। और टोटीपोटेंसी, अभी पिछले पीरियड में जो Reproduction In Organisms का पार्ट टू था उसमें आपको टोटीपोटेंसी बताया था। किसी सेल की वह क्षमता जिसमें वह किसी भी अन्य प्रकार की सेल में परिवर्तित हो सके, या हम ये भी कह सकते हैं सेल की वह क्षमता जिससे कि वह कंप्लीट ऑर्गेनिज्म को डेवलप कर सके, उसे ही कहते हैं टोटीपोटेंसी। तो प्लांट सेल्स में टोटीपोटेंसी पाई जाती है, पाई एनिमल सेल में भी जाती है, लेकिन अगर एनिमल सेल एक बार मैच्योर हो जाए तो उसमें दोबारा टोटीपोटेंसी नहीं आती है। लेकिन प्लांट सेल्स में मैच्योर सेल में भी डी डिफ्रेंसिएशन द्वारा टोटीपोटेंसी की क्षमता डेवलप हो जाती है। अब बात करते हैं tissue culture की टेक्निक। plant tissue culture में प्लांट के जिस पार्ट का प्रयोग कल्चर करने के लिए किया जाता है वो पार्ट कहलाता है एक्सप्लांट। इस एक्सप्लांट को हम root, stem, leaf, fruit, flower कहीं से भी प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन सामान्यतः जो एक्सप्लांट होता है वो मेरिस्टेम से प्राप्त किया जाता है, क्योंकि मेरिस्टेम अनडिफ्रेंशिएटेड सेल्स का ग्रुप होता है और अनडिफ्रेंशिएटेड सेल्स का जो ग्रुप होता है वो वायरस से इन्फेक्ट नहीं होता, यानी ये इसमें कोई भी वायरल डिजीज़ नहीं होती है। जैसे कि ये कोई लीफ है, ये एक लीफ है, इस लीफ के एक छोटे से पार्ट का यूज़ हम कल्चर के लिए करने वाले हैं। ये एक छोटा सा पार्ट यानी एक टिश्यू हो गया, इस लीफ से हमने प्राप्त किया है। बस यही पार्ट जिसका यूज़ हम plant tissue culture में करेंगे, यही पार्ट कहलाता है explant. This is the explant. अब इस एक्स प्लांट को हम कल्चर मीडियम में ट्रांसफ़र करेंगे। ये एक पॉट है जिसमें भरा है ये कल्चर मीडियम। ये ब्लैक डॉट्स जो हैं ये कल्चर मीडियम दिखा रहा हूँ मैं इनसे। This is the culture medium. अब इस एक्स प्लांट को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है कल्चर मीडियम में। ये लीजिए, ट्रांसफ़र कर दिया। ट्रांसफ़र करने के बाद इस एक्स प्लांट को इंड्यूस किया जाता है डिवीज़न के लिए, इसकी सेल से वो डिवाइड हो। इसके लिए इसे हार्मोनल ट्रीटमेंट दिया जाता है और हार्मोन्स में भी साइटोकाइनिन्स का यूज़ करते हैं। ये फिर से वही पॉट बना लिया, वही कल्चर मीडियम, और जो एक्स प्लांट है इस एक्स प्लांट को हम साइज में बड़ा करने वाले हैं, यानी इसकी सेल्स डिवाइड होकर एक सेल मास बनाएंगी और ये सेल मास होगा ये पूरा अनडिफ्रेंशिएटेड सेल्स का ग्रुप होगा, जिसे मैं ये डॉटेड ग्रुप्स में दिखा रहा हूँ। ये बहुत सारे महीन महीन डॉट्स कर दिए, एग्जाम में आप ऐसे ही बना दीजिए इसे, बस डॉट्स बनाकर एक ग्रुप बना दीजिए। ये जो एक्स प्लांट डिवाइड होता है, जब डिवाइड होकर अनडिफ्रेंशिएटेड सेल मास बनाता है, ये सेल मास कहलाता है कैलस। अब इस कैलस में शूटिंग यानी शूट्स का शूट्स का फॉर्मेशन और रूटिंग रूट का फॉर्मेशन, इसे इंड्यूस करना है। इसके लिए दो हार्मोन्स यूज़ करते हैं, साइटोकाइनिन और ऑक्सिन को एक साथ, बस उनका रेशियो थोड़ा अलग होता है। अगर हम यहाँ पर हाई साइटोकाइनिन यानी साइटोकाइनिन की मात्रा ज़्यादा रखें और लो ऑक्सिन और ऑक्सिन की मात्रा कम रखें, तब ये कॉम्बिनेशन इन दोनों हार्मोन्स का शूटिंग को प्रोड्यूस करता है। शूटिंग यहाँ पर होने लगेगी। ये वही फिर से कल्चर मीडियम भर दिया इसमें, और कल्चर मीडियम भरने के बाद यहाँ पर कैलस बना लेते हैं। ये कैलस हो गया, this is the callus. अब इस कैलस में हमें कुछ शूट्स बना देने हैं। यहाँ पर शूट्स के लिए ये मैं ब्लू कलर का यूज़ कर रहा हूँ। इस तरह से तीन चार शूट्स बना दिए, और शूट्स हैं तो इनमें एक दो लीफ भी बना दी छोटी छोटी। शूट और स्टेम में अंतर होता है। शूट प्लांट का एरियल पार्ट होता है वो कहलाता है शूट, और जो अंडरग्राउंड पार्ट होता है वो होता है रूट नॉर्मली। तो शूट में ही होता है स्टेम, लीफ, फ्लावर, फ्रूट, ये सब शूट के ही भाग हैं। तो ये बन गए हैं यहाँ पर शूट्स।
अब हम ये जो हार्मोन्स थे साइटोकाइनिन और ऑक्सिन, इनका रेशियो जो है वो उल्टा कर देते हैं। अब यहाँ पर हम साइटोकाइनिन जो है वो लो लेंगे, कम साइटोकाइनिन, लो साइटोकाइनिन और हाई ऑक्सिन। हार्मोन्स का साइटोकाइनिन और ऑक्सिन का ये कॉम्बिनेशन, इसमें साइटोकाइनिन कम होता है और ऑक्सिन ज़्यादा होता है, तब ये रूटिंग को इंड्यूस करता है। फिर से वही कल्चर मीडियम भर लिया यहाँ पर, और कल्चर मीडियम भरने के बाद callus, this is the callus, और इस कैलस में हम शूटिंग तो पहले ही कर चुके हैं, तो कुछ शूट्स बना देते हैं। These are shoots. Shoots में कुछ लीव्स जोड़ दी, क्योंकि ये छोटे छोटे ही प्लांट हैं, बनने वाले हैं अभी। अब साइटोकाइनिन कम और ऑक्सिन ज़्यादा, ये इस कैलस में रूटिंग को इंड्यूस करेगा। ये कुछ यहाँ पर छोटी छोटी रूट्स बना दी। अब यहाँ पर देखिए शूट भी बन चुका, अब यहाँ पर रूट भी बन चुकी, कुल मिलाकर छोटे छोटे प्लांट्स बन गए। ये प्लांट्स छोटे होते हैं इसलिए इन्हें कहा जाता है माइक्रो प्लांट्स। माइक्रो प्लांट कहिए या फिर इन्हें आप प्लांटलेट्स भी बोल सकते हैं। अब इन प्लांटलेट्स को नर्सरी में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, अलग अलग छोटे छोटे लिफाफों में इम्प्लांट कर दिया जाता है और फिर वहाँ इनको ग्रो कराया जाता है। ग्रो कराने के लिए ग्रीन हाउसेस का यूज़ करते हैं, जहाँ पर थर्मो रेगुलेशन की व्यवस्था होती है। फिर जब ये बड़े हो जाते हैं तो कुछ, तब इनको नॉर्मल पौधों की तरह कहीं भी रोपा जा सकता है। तो plant tissue culture में बहुत कम समय में, कम जगह में बहुत बड़ी संख्या में प्लांट्स को प्रोड्यूस किया जा सकता है। साथ ही साथ plant tissue culture के द्वारा जो कुछ अच्छे फ्लावर्स या अच्छे फ्रूट्स उत्पन्न करने वाले प्लांट्स होते हैं, इनकी जेनेटिकल आइडेंटिटी को अनंत काल तक, मतलब जब तक ये कैलस रहेगा, कैलस के पीसेस कर सकते हैं, कैलस को थोड़ा कैलस है उसको शूटिंग और रूटिंग के लिए यूज़ कर लिया, बचा हुआ कैलस स्टोर कर लिया, आगे फिर उसको ग्रो कराकर शूटिंग और रूटिंग करेंगे, तो अनंत काल तक इसकी जो जेनेटिकल आइडेंटिटी है उसको मेंटेन किया जा सकता है। तो ये तो रहा plant tissue culture. इसके कुछ और सिग्निफिकेंसेस हैं, वो भी ज़रा देख लीजिए।